सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आपको मिल सके हमारे नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले।
Hello friends, मैं राकेश कुमार आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप उसके ऊपर का भाग और उसके नीचे का भाग को आप अपने मोबाइल के द्वारा आप उसे आप फ़ोटो खींचकर आप कहीं भी उसे मेल कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं या अपने प्रिंटर के द्वारा उसे प्रिंट आउट करा सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में दो एप्लीकेशन को डाउनलोड और इंस्टॉल करना होगा। पहला है कैम स्कैनर, दूसरा है split camera. Cam scanner application को जो है हमने पहले से ही डाउनलोड और इंस्टॉल कर रखा है अपने मोबाइल फ़ोन में। इस स्प्लिट कैमरे एप्लीकेशन को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए हम अपने प्ले स्टोर में चलते हैं और यहाँ सर्च बॉक्स में यहाँ टाइप करते हैं split camera. Split camera type करने के बाद आप इसे सर्च करेंगे तो यह एप्लीकेशन जो है इस तरह से आपको यहाँ दिख जाएगा और यहाँ आप इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड और इंस्टॉल कर लें। यह एप्लीकेशन जो है दो एम बी का है। डाउनलोड और इंस्टॉल होने के बाद इस एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन के बटन पर क्लिक करके आप इसे ओपन कर लें। तो चलिए हम यहाँ ओपन के बटन पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस जो है दिख जाएगा। आप यहाँ अलाउ के बटन पर क्लिक करते जाएं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का जो इंटरफेस है दिख जाएगा। आप ऊपर में देख रहे हैं कैमरा का एक ऑप्शन दिया हुआ है। आप यहाँ कैमरे के ऑप्शन पर क्लिक करके आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप यहाँ से आप उसे कैप्चर करके आप उसे ऊपर और नीचे का भाग का जो है आप एक साथ आप उसे फ़ोटो खींचकर कहीं भी आप उसे प्रिंटर के द्वारा आप या किसी डॉक्यूमेंट्स को आप सेंड करना चाहें कर सकते हैं। तो चलिए हम अपने कैमरे को ओपन कर दिए हैं। कैमरे को ओपन करने के बाद आपको यहाँ दो साइड में आपको कैमरा जो दिख जाएगा, एक ऊपर वाला भाग, एक ब्लैक वाला भाग दिखेगा, सफ़ेद और ब्लैक। पहले आप सफ़ेद वाले भाग में आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप उससे एक सादे पेज पे आप उसे रख दें और यहाँ कैमरे के बटन पर क्लिक करके आप उस डॉक्यूमेंट्स को ऊपर वाले भाग को आप कॉपी कर लें। उसके बाद नीचे वाले जो भाग हैं उस नीचे वाले भाग को उसके पीछे वाले डॉक्यूमेंट्स को आप यहाँ उलट के आप यहाँ रख दें। उसके बाद उससे अच्छी तरह से आप दोनों एडजस्ट करके आप यहाँ कैमरे के ऑप्शन पर क्लिक कर लें।
तो इस तरह से जो आपका डॉक्यूमेंट्स जो है आप एक ही पेज पर दोनों डॉक्यूमेंट्स जो है ऊपर और नीचे का भाग एक साथ आ चुका है। आप यहाँ से आप सॉफ्टन के बटन पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स को ज़रा सा सॉफ्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ हाई करने के बाद आप देख रहे हैं कि मेरी आधार मेरी पहचान जो है धुंधला हो जाता है। तो चलिए हम इसे शुरू के ऑप्शन पर ही इसे रहने देते हैं। उसके बाद फ़िल्टर का यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा, चाहे तो आप अपने डॉक्यूमेंट्स को थोड़ा सा आप इफेक्ट दे सकते हैं। तो हम इस डॉक्यूमेंट्स को हमें कहीं भेजना है इसलिए कोई इफेक्ट इसमें हम नहीं लगाएंगे। तो चलिए हम इसे नॉर्मल ही रहने देते हैं और ऊपर में जो राइट का बटन है हम इस राइट के बटन पर क्लिक कर लेते हैं। राइट के बटन पर क्लिक करने के बाद आप चाहे तो उस डॉक्यूमेंट्स को आप यहां से डिलीट भी कर सकते हैं या शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए हम इस डॉक्यूमेंट्स को और अच्छी तरह से हम क्रॉप कर लेंगे। इसके लिए हम इस कैम स्कैनर को हम इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। camscanner एप्लीकेशन को ओपन करके हम आप उस डॉक्यूमेंट्स को अब एक अच्छी लुक दे सकते हैं। तो जैसा कि हमने कैम स्कैनर को ओपन कर लिया है और देख रहे हैं जो फालतू का जो हमारा जो, जो पेज था साइड में हम उसे क्रॉप कर लेते हैं और इस डॉक्यूमेंट्स को एक अच्छी तरह से इसे चारों बगल से हम बराबर कर लेते हैं और हम इसे नीचे जो ऑप्शन है राइट का बटन, आप इस राइट के बटन पर इसे क्लिक करके आप एक्स्ट्रा जो पेज है आप उसे क्रॉप कर पाएंगे। क्रॉप करने के बाद जो है डॉक्यूमेंट्स आपको इस तरह से यहाँ से दिख जाएगा। आप यहाँ camscanner को आप यहाँ से उस डॉक्यूमेंट्स को यहाँ से क्लिक करके जो सेकंड वाले ऑप्शन है उस पर क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स को आप जिधर मोड करना चाहते हैं उधर आप उसे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को आप कलरफुल करना चाहते हैं, थोड़ा सा आप उस पर लाइट करना चाहते हैं कर सकते हैं, सॉफ्ट करना चाहे कर सकते हैं, या अपने डॉक्यूमेंट्स को आप ब्लैक एंड वाइट में आप प्रिंट आउट करना चाहते हैं तो आप इसे ब्लैक एंड वाइट में मोड में आप देख सकते हैं। जो आपको अच्छा जो आपको डॉक्यूमेंट्स जो है दिख जाए उस आप ऑप्शन को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ नॉर्मल इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। जो आप देख पा रहे हैं कि हमारा डॉक्यूमेंट्स जो है इस तरह से दिख रहा है, जो अच्छी तरह से हमें दिख रहा है। तो हम इसे अपने मोबाइल फ़ोन में आप सेव कर सकते हैं या पीडीएफ के द्वारा आप कहीं इसे मेल पर भेज सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। यहाँ अपने डॉक्यूमेंट्स को कोई नाम देना चाहते हैं तो ऊपर में थ्री डॉट्स पर क्लिक करके आप अपने इस डॉक्यूमेंट्स को आप कोई नाम दे सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप camscanner और स्प्लिट कैमरे के द्वारा आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को उसके ऊपरी भाग और इसके निचले भाग को एक साथ आप फोटो खींचकर कहीं भी आप उसे सेंड कर सकते हैं या अपने प्रिंटर के द्वारा इसे प्रिंट आउट कर सकते हैं या साइबर कैफ़े में जाकर आप उस डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट आउट करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स को उसके ऊपरी भाग और निचले भाग को एक साथ कैप्चर करके अपने दोस्तों के साथ या और कहीं भी उसे शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।